अभी तक हमने जितनी भी मोशन देखी वो वन डायमेंशन में देखी मतलब जैसे बॉल का ऊपर जाना, ओके, और बॉल का नीचे आना, ये जितनी भी हमने मोशन देखी थी ये सब देखी थी हमने मोशन इन वन डायमेंशन, ठीक है ना। अब हम देखने वाले हैं motion in two dimension. Motion in one dimension मैंने आपको बताई थी क्लासेस में जो पहले हुई कि अगर कोई बॉडी ऐसे मोशन करती है कि उसका एक टाइम में एक कोऑर्डिनेट वेरी होता है, जैसे ये कोई बॉडी जा रही है तो देखो इसका अक्षत एक्स है, गौरांश इसका केवल एक्स वेरी हो रहा है बट इसका वाई वेरी नहीं हो रहा है। बोलो यस और नो, <clears throat> बोलो यस की नो। यार
Yes sir.
Yes sir.
वाई तो फिक्स है ना, केवल एक्स वेरी, देखो एक्स बढ़ता जा रहा है।
Yes sir.
हाँ, तो ये मोशन इन वन डायमेंशन है। अगर वाई एक्सिस के आ रही, थोड़ा लैग करके आई है।
आवाज नहीं आ रही सर?
<clears throat> अभी आ रही मेरी आवाज़ आप लोग को?
सो लेट पहुँच रही है सर, लेट पहुँच रही है मेरी आवाज आपके पास।
हाँ हाँ, थोड़ा सा लेट पहुँच रही, चलो कोई नहीं। तो अगर अब ये देखो दूसरा जो मोशन है आपके पास में वाई, चलो करो, आ गए,
मैं दोबारा ज्वाइन कर रहा सर. Yes sir.
चलो ठीक है। तो अब देखो ये दूसरा मोशन देखो, इसमें वाई एक्सिस के अलॉन्ग मोशन हो रहा है, तो केवल वाई के कोऑर्डिनेट वेरी हो रहे हैं, एक्स के कोऑर्डिनेट वेरी नहीं हो रहे हैं। तो ये मोशन भी कैसा है, मोशन इन वन डायमेंशन। समझ में आया? तो ये भी वन डायमेंशन मोशन है, ये भी one Dimension motion है।
Yes sir.
मगर यदि मैं बात करूँ कि आप अगर एक सर्किल में घूम रहे हो, सर्किल में घूम रहे हो, तो सर्कल में घूम घूमते हो तो आपके दो कोऑर्डिनेट वेरी होते हैं, एक्स के और वाई के, क्योंकि आप जैसे यहाँ पे थे ना, आप यहाँ से लेके यहाँ पहुँच गए, देखो ध्यान से।
Yes sir.
तो अगर मैं डिस्प्लेसमेंट वेक्टर ड्रॉ करूँ तो ये होगा डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। अब इसमें आपका क्या-क्या चेंज हुआ है, जैसे देखो यहाँ से यहाँ तक जाने में आपका इतना चेंज हुआ है डेल्टा एक्स, और इतना चेंज हुआ है आपका डेल्टा वाई। हुआ कि नहीं हुआ बताइए?
Yes sir.
तो मतलब आपके दो कोऑर्डिनेट एक साथ वेरी हो रहे हैं, तो ऐसा मोशन जिसमें साइमल्टेनियसली दो कोऑर्डिनेट वेरी होते हैं, that motion is called two dimension motion. समझ में आया? वो मोशन कहलाएगा टू डायमेंशन मोशन।
बिल्कुल सर।
एग्जैक्टली। चलो पढ़ो अक्षत, टू डायमेंशन मोशन की definition. If coordinates,
To If two coordinates are required to specify the position of the object in space changes with respect to time, then it is called two-dimensional motion. In such a motion, the object moves in a plane.
exact, यहाँ तो यहाँ टू डायमेंशन मोशन को हम बेटा मोशन इन ए प्लेन या प्लानर मोशन भी कहते हैं, क्योंकि टू डायमेंशन मोशन में जो पार्टिकल है वो प्लेन में मोशन करेगा। If two coordinates are required, अगर दो कोऑर्डिनेट रिक्वायर होते हैं किसी मोशन को स्पेसिफाई करने के लिए, किसी पोजीशन को टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज करने के लिए अगर दो कोऑर्डिनेट्स स्पेसिफाई, दो कोऑर्डिनेट्स बदले जाते हैं तो उसको हम बोलते हैं टू डायमेंशन मोशन। चलिए अब टू डायमेंशन मोशन का एक एग्जांपल है projectile motion. तो प्रोजेक्टाइल सिंपल क्या होता है? प्रोजेक्टाइल समझने के लिए आप ये समझिए कि क्रिकेट की बॉल को जब सिक्स मारा जाता है तो क्रिकेट की बॉल को जब हिट करते हैं तो वो पूरा मोशन हिट करने के बाद अंडर the gravity करती है। मतलब यहाँ पर इस बॉल पे हिट हुआ तो हिट करने के बाद ये बॉल जो होती है इस तरीके से देखा होगा, आजकल तो कैम इतना बढ़िया टेक्नोलॉजी हो गई कि बॉल की ट्रेजेक्ट्री तक शो किया करते हैं मैच में, वो बॉल गिरते हुए दिखाई देती है वाइट वाइट कलर की। ओके, तो ये जो है यहाँ पर केवल एक इनिशियल वेलोसिटी दी गई, that initial velocity is called U, और यू देने के बाद बिना किसी केवल और केवल ये जो बॉडी थी ग्रेविटी के अधीन हो गई थी, अंडर द ग्रेविटी हो गई थी, इसमें अलग से हर सेकेंड में कोई फोर्स नहीं लगाया गया, इसमें अलग से कोई प्रोपल्शन नहीं लगाया गया, इसको अलग से कोई यहाँ पे रॉकेट वॉकेट नहीं लगाया गया है कि किस पे कोई फोर्स लगे।
Yes sir.
ओके, तो ऐसा मोशन जो ऐसा मोशन जिसमें कुछ इनिशियल वेलोसिटी आप दे दें, जिसमें कुछ इनिशियल वेलोसिटी दे दें और ग्राउंड के साथ 90 डिग्री छोड़ करके कोई अलग एंगल बनाए, क्योंकि अगर आपने 90 डिग्री बोला तो ये कहलाएगा वन डायमेंशन मोशन, फिर वो एक डायरेक्शन में हो जाएगा। अगर आपने जीरो डिग्री दे दिया तो भी वो वन डायमेंशन मोशन हो जाएगा। बट जीरो से लेके 90 के बीच में किसी भी एंगल पे आप अपने गोले को फायर कर दो तो वो मोशन बन जाएगा projectile motion. आई बात समझना?
Yes sir. Yes sir.
हाँ, तो Projectile motion में आपको केवल एक इनिशियल वेलोसिटी प्लांट करनी पड़ेगी और with some angle, with some inclination, that is called theta. Okay, बाकी आपके हाथ से छूटते ही इस पर ग्रेविटी लगने लगेगी और आपको पता है कि यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन लगता है क्योंकि ग्रेविटी कहीं बदलने वाली नहीं है। So what type of motion it is? It is uniformly accelerated motion, क्योंकि इसमें एक्सेलरेशन जी काम करेगा। आई बात समझ में ना?
Yes sir.
जी हमेशा Downward लगता है, जी हमेशा कांस्टेंट होता है, इसलिए ये जो मोशन कहलाएगा that is uniformly accelerated motion, ठीक ना।
Yes.
तो ये जो मोशन कहलाएगा ये आपका यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन कहलाएगा। चलिए, hello Priyanshi, good evening. Prakriti,
Good evening, sir.
okay, so that is projectile motion. ये हो गया भाई projectile motion की बात। So a projectile is thrown in the space. चलो पढ़ो projectile motion क्या होता है, अक्षत पढ़िए। A particle.
Projectile motion. A particle thrown in the space which moves under the effect of gravity alone is called projectile, and its motion is called projectile motion.
hmm,
Example, a bomb released from an aeroplane or an arrow released from a bow.
Exactly. तो यहाँ पर projectile motion के मैं टाइप आपको बताना चाहूँगा, क्योंकि जो दोनों एग्जाम्पल आपको दिए गए हैं वो दूसरे टाइप के प्रोजेक्टाइल दिए गए हैं। मैंने जो आपको प्रोजेक्टाइल पढ़ाया है उसमें आप ग्राउंड से कुछ एंगल बना करके अपने प्रोजेक्ट को थ्रो किया करते हो। एक्चुअली जिस चीज़ को थ्रो करते हो वो होता है प्रोजेक्ट, ओके, जिसको आप फेंको, भाला, जेवेलिन कुछ भी है, वो है प्रोजेक्ट। और अगर आप ग्राउंड से कुछ एंगल बना करके थ्रो करोगे विद एंगल थीटा, तो ये कहलाएगा, ऐसा प्रोजेक्टाइल कहलाएगा बच्चों, लिख लो ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल। ये प्रोजेक्टाइल कहलाएगा ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल। तो हमारे सिलेबस में दो तरीके के प्रोजेक्टाइल हैं, पहला है ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल, बोलो क्लियर?
Yes sir.
Okay, तो ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल का अगर मैं पाथ दिखाऊं आपको तो कैसा होगा, इसका पाथ जो है, जैसे आपने जेवेलिन फेंका तो ये कुछ इस तरीके से आकर के जमीन पे यहाँ पर जिस वेलोसिटी से आप फेंके हो, आप यू से फेंके हो तो ये टकराएगा भी कितनी वेलोसिटी से, you velocity से। आई बात समझ में?
यू से।
हम्म। तो अगर आपकी इसकी स्पीड you है तो इसकी स्पीड भी यू होगी, और ये प्रोजेक्टाइल कहलाएगा ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल।
Yes sir.
यस। दूसरा प्रोजेक्टाइल देखिए, आप एक काम करिए, आप जहां पे भी बैठे हुए हैं, जिस टेबल पे बैठे हुए हैं, अपने पास में कोई कुछ रबर हो, आपके पास इरेजर हो, उसको एकदम टेबल के किनारे पर रख लें, एकदम टेबल के किनारे यहाँ पर, यहाँ पर रख लें, और पीछे से यहाँ पर इसको चटाक, वो उंगली वाला चटाक जो मारते हैं ना नाखून के बल, कट कट करके, तो देखो ध्यान से देखो, ये ऐसे ही गिरेगा इस तरीके से। इसका जो पाथ होगा वो यूं होगा जो आपको दिखाई दे रहा है, एकदम सीधे नहीं गिरेगा, इस तरीके से पैराबोलिक पाथ में गिरेगा। गिरते समय देखना ऑब्जर्व, आपने ज़्यादा जोर से मार दिया, थोड़ा धीरे मारो कि आपको उसकी प्रोजेक्टाइल दिखाई दे, ट्रेजेक्ट्री दिखाई दे, थोड़ा धीरे मारिए।
सर दीवार में जाके खल गया। यस सर।
अब आपने ज़्यादा जोर से मार दिया तो दीवार में घर गया है वो, है ना। आपको ट्रेजेक्ट्री देखना का उद्देश्य है, तो आपने इसको इनिशियल वेलोसिटी बस दी है, मगर ध्यान से देखो जब आप फोर्स लगाओगे तो एकदम कटाक से नहीं गिरेगा। अगर आपने ऐसे छोड़ दिया, मतलब आपने वेलोसिटी नहीं दी, यू बराबर जीरो था, तो वो बन जाएगा वन डायमेंशन मोशन। बट अगर आपने इसको इनिशियल वेलोसिटी कुछ ना दी है तो ये बनेगा टू डायमेंशन मोशन। समझ में आया?
यस सर, दिखी ट्रेजेक्टरी।
हाँ, ट्रेजेक्ट्री दिख गई आपको,
यस सर.
ठीक है ना। तो ये जो ट्रेजेक्ट्री है आपकी, ये टू डायमेंशन मोशन कहलाएगा आपका। This is called two dimension motion. So ये projectile motion की हमने आपके सामने बात करी कि projectile motion के दो तरीके होते हैं। तो projectile motion का ये जो तरीका था बेटा, इसको बोलते थे ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल, और projectile motion ये इसमें ये कहलाता है बेटा हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल। तो हमारे इसमें दो प्रोजेक्टाइल हैं, एक है ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल और दूसरा है हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल। हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल, ठीक है ना, ये horizontal projectile.
Yes sir.
Yes, oblique projectile initial velocity theta angle पे होती है ग्राउंड के साथ, और हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल में जो इनिशियल वेलोसिटी होती है उसका एंगल कितने डिग्री होता है, जीरो डिग्री। ठीक है, क्लियर हुआ?
Yes, sir.
क्योंकि ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल यहाँ से फेंका जाता है।
So please repeat it.
हाँ बेटा, ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल में इनिशियल वेलोसिटी आप किसी ना किसी पर्टिकुलर एंगल पर थ्रो करते हैं, बट हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल में आप जब थ्रो करते हैं तो आपकी वेलोसिटी u जो होता है ग्राउंड के साथ कोई एंगल नहीं बनाता है, पैरेलल है ग्राउंड के। मतलब यहाँ पर कितने डिग्री एंगल होता है? ज़ीरो डिग्री। समझ में आया?
Okay sir.
Yes. चलिए, तो दो तरीके के प्रोजेक्टाइल हो गए। एग्जाम्पल पढ़ो अक्षत, अ बॉम्ब।
A bomb released from an aeroplane.
हाँ बताओ मुझे, ये कौन सा एग्जाम्पल है?
Second, an arrow released from a bomb.
A bomb release from an aeroplane कौन सा एग्जाम्पल है? और हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल या या आपका ऑब्लिक projectile?
A horizontal projectile.
Horizontal, बिल्कुल सही। जब आप हाँ हाँ सही बोले हो भैया, हॉरिजॉन्टल ही तो है, है ना, horizontal ही तो है भाई साहब।
नहीं नहीं हाँ yes sir yes sir yes sir
जैसे ही मान लीजिए आपके पास में ये एरोप्लेन उड़ रहा है आसमान में, ठीक ना, ये इस तरीके से आसमान में एरोप्लेन जो है ये उड़ता जा रहा है, और आपने यहाँ से बॉम्ब छोड़ दिया, इधर से बॉम्ब छोड़ा, तो बॉम्ब के पास केवल कौन सी Velocity होगी?
yes sir.
यू। क्या होगी? You velocity. अब bomb जो है, अब इसके बाद इसका जो होना होगा होगा, है ना, बट बॉम्ब यहाँ पर जैसे ही छोड़ोगे तो ये you velocity से जा करके ग्राउंड में धड़ाक से गिरेगा।
U
आई बात समझ में ना? और बॉम्ब ब्लास्ट होगा। क्लियर है?
yes sir yes sir
और की बात मैं बताऊँ बेटा, अगर ये यूनिफॉर्म वेलोसिटी you से मूव कर रहा है तो जिस समय बॉम्ब धड़ाक से फूटेगा ये बिल्कुल इसको इसके नीचे दिखाई देगा फूटते हुए, एकदम इसके बिलो में। मतलब ये बंदा जो है, ये जो ये जो एरोप्लेन है, ये बिल्कुल उस समय ऊपर गुजर रहा होगा जिस समय ये इसको ब्लास्ट होते हुए नीचे दिखाई देगा।
yes sir.
आई बात समझ में ना? क्लियर है?
yes sir
Yes sir.
हाँ, क्यों? क्योंकि इसकी भी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी u है और बॉम्ब की भी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी क्या है हर वक्त पे? U ही है। समझ गए?
U
हाँ, तो क्योंकि बॉम्ब की भी वेलोसिटी u है और इसकी वेलोसिटी u है, तो velocity equal to speed equal to distance upon time, तो distance equal to speed into time. तो मतलब जितनी डिस्टेंस ये ट्रेवल करेगा उतनी ही डिस्टेंस हॉरिजॉन्टली ये बॉम्ब भी ट्रेवल करेगा। समझ में आया?
yes sir
yes.
Yes sir.
हाँ चलो ये बताओ, ये कौन सा प्रोजेक्टाइल है? Arrow release from a bow.
ये भी हॉरिजॉन्टल ही है।
हाँ ये भी हॉरिजॉन्टल है। अगर आपका केस ऐसा है कि आप सीधा, मतलब बो से आप जो है सीधे अगर मार रहे हो खींच करके, तो ये हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल है। अब आप कहोगे नहीं सर हम तो धनुष ऊपर की तरफ करके मारेंगे, हाँ अर्जुन बनेंगे, तो फिर आप ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल बन जाएगा।
शक्ति लगा के।
हाँ हाँ शक्ति लगा के मंत्र पढ़ के, ठीक है, तो ये हो जाएगा। चलो पढ़ो note।
Yes sir. Note projectile motion is an example of construct constant acceleration.
Exactly, क्योंकि केवल downward acceleration जी काम करता है, एक, है ना बेटा, कांस्टेंट एक्सेलरेशन जी काम करता है, इसलिए कौन सा एक्सेलरेशन का एग्जांपल है?
Second, if a constant acceleration
यूनिफॉर्मली एक्सेलरेशन का एग्जांपल है। क्लियर हुआ?
yes sir.
चलो अगला पढ़ो।
If a constant acceleration is given to particle in oblique direction with initial velocity, then the resultant path is parabolic.
हाँ जी, तो ये जो रिजल्टेंट पाथ कहलाता है, अगर आप कांस्टेंट एक्सेलरेशन लगा करके, मतलब अर्थ लगाएगी और उसमें आप ऑब्लिक डायरेक्शन में अगर कुछ इनिशियल वेलोसिटी दे करके फेंकेंगे तो जो पाथ बनेगा ट्रेजेक्टरी का बच्चों वो होगा पैराबोला। समझ में आया? जो पाथ बनेगा वो कैसा होगा?
Yes, sir.
para, Parabola बनेगा, ठीक है ना। ट्रेजेक्टरी का जो पाथ मिलेगा आपको वो पैराबोला मिलेगा, कुछ इस तरीके का। अब बच्चों यहाँ से शुरू हो रहा है हमारा ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल, ठीक है ना, यहाँ से शुरू हो रहा है। तो कौन सा प्रोजेक्टाइल है बच्चों? This is oblique projectile.
Oblique projectile.
चलिए अपनी कॉपी में बना लीजिए ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल, ये है ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल, ठीक है ना। मस्त, ये मान लीजिए ये पूरा समझ में आ गया तो आपको मजा आ जाने वाला है, ठीक ना। ये आपकी चैप्टर का वन फोर्थ पार्ट है ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल ही। चलिए इसको मैं पूरे डिटेल में बताता हूँ आपको, फुल स्क्रीन में बताऊंगा आपको, मैं अलग से कर करके बताऊंगा, उससे नहीं। कंट्रोल एन। चलिए देखिए अब ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल की बात करते हैं बच्चों। तो ये बना लीजिए आपके पास, ये है वाई एक्सिस और ये है एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस है।
Sir board lag कर रहा है।
हाँ ठीक है, अभी ठीक हो जाएगा यार, अब देखो। और ये इनिशियल वेलोसिटी आपने यू से फेंका है, ठीक है बेटा, क्लियर है?
Yes sir.
हम्म, अब देखिए इनिशियल वेलोसिटी आपने यू से फेंका है तो कुछ इस तरीके का इसका पाथ होगा। ये जो पाथ कहलाता है बेटा, इस पाथ को हम बोलते हैं ट्रेजेक्टरी। तो ये जो रेड कलर का पाथ देख रहे हैं ये कहलाती है ट्रेजेक्टरी। अब देखिए जब आपने you velocity से आपने इसको फेंका है, फायर किया है किसी गोले को, तो इसका एंगल ग्राउंड के साथ थीटा होगा। बोलो होगा कि नहीं होगा?
होगा सर।
ओके, तो इसके दो कंपोनेंट ब्रेक कर दो बच्चों। मैंने आपको दिखा रखा है कि यदि दो कंपोनेंट ब्रेक होते हैं तो एक कंपोनेंट टूटेगा एक्स डायरेक्शन की initial velocity u cos theta, और एक टूटेगी वाई डायरेक्शन की velocity, initial velocity u y is equal to u sine theta.
U cos theta U sin theta.
बोलो प्रकृति क्लियर है? गौरांश क्लियर है? U cos theta and u sine theta, done.
Yes.
Okay, तो एक वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल की टूट गई, एक वेलोसिटी वर्टिकल डायरेक्शन की टूट गई। प्रकृति क्लास में नहीं हो क्या?
प्रकृति क्लास में तो हो, रिप्लाई क्यों नहीं कर रही हो? सो, एक वेलोसिटी टूट गई बेटा u cos theta, एक वेलोसिटी टूट गई है u sin theta, ठीक है ना। अब बेटा जैसे ही, हाँ अक्षत बताओ, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में क्या कोई एक्सेलरेशन काम कर रहा है कि नहीं कर रहा?
कर रहा है।
कहाँ कर रहा हॉरिजॉन्टल में कोई एक्सेलरेशन काम?
अच्छा हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टल में नहीं कर रहा हॉरिजॉन्टल में नहीं कर रहा।
तो हॉरिजॉन्टल का acceleration A x equal to कितना? जीरो। हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन काम नहीं कर रहा है तो ए एक्स इक्वल्स टू कितना हो जाएगा?
यस सर
जीरो हो जाएगा। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
जीरो
हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई भी एक्सेलरेशन काम नहीं कर रहा है, इसलिए हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन का एक्सेलरेशन जीरो हो जाएगा।
हो गया सर।
मगर वर्टिकल डायरेक्शन में एक्सेलरेशन काम कर रहा है ए वाई, समझ में आया? ए वाई वर्टिकल डायरेक्शन में डाउनवर्ड एक्सेलरेशन काम कर रहा है and A Y equal to minus G, yes और नो?
बिल्कुल। बिल्कुल सर।
तो वर्टिकल डायरेक्शन में हमारे पास ए वाई, वाई डायरेक्शन का एक्सेलरेशन माइनस जी काम कर रहा है। तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जब कोई एक्सेलरेशन नहीं काम कर रहा है तो horizontal direction acceleration sorry motion कैसा हुआ बताओ बच्चों? यूनिफॉर्म मोशन की non uniform motion?
Constant uniform यूनिफॉर्म
Constant motion, बिल्कुल सही, क्योंकि एक्सेलरेशन है ही नहीं है। मगर वर्टिकल डायरेक्शन में एक्सेलरेशन जी काम कर रहा है, इसलिए यहाँ का वर्टिकल डायरेक्शन का मोशन नॉन यूनिफॉर्म होगा। मतलब पहले स्पीड घटेगी क्योंकि पार्टिकल प्रोजेक्टाइल ऊपर जाएगा, वर्टिकल डायरेक्शन की स्पीड घटेगी और इसके बाद फिर से स्पीड क्या होगी वर्टिकल डायरेक्शन की? डाउनवर्ड बढ़ेगी। आई बात समझ में ना?
बढ़ेगी।
क्लियर हुआ ना?
यस सर
यस। तो देख लो, मैं इसका आपको डायग्राम दिखा देता हूं। इस मोमेंट पर स्पीड सबसे ज़्यादा रहेगी जिसका नाम है you sine theta. फिर इसके बाद ये स्पीड के एरो छोटे छोटे हो जाएंगे, और छोटा और छोटा और छोटा, यहाँ पर जाकर के हाईएस्ट पॉइंट पर वर्टिकल वेलोसिटी कितनी हो जाएगी?
जीरो
जीरो। क्योंकि अगर वर्टिकल वेलोसिटी जीरो नहीं होती बच्चों तो ये और ऊपर जाता, अगर वर्टिकल वेलोसिटी कंटेन करता, बट यहाँ पर वर्टिकल वेलोसिटी जीरो हो गई। अब इसके बाद वर्टिकल वेलोसिटी डाउनवर्ड जिंदा हो जाएगी, धीरे धीरे डाउनवर्ड डायरेक्शन में बढ़ने लगेगी और बढ़ेगी और बढ़ेगी और यहाँ पर जा करके मैक्सिमम हो जाएगी। बोलो हाँ या ना?
बिल्कुल sir horizontal velocity throughout the projectile constant ही रहेगी है ना?
बिल्कुल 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 throughout the projectile constant ही रहेगी and that is equal to U cos theta. समझ गए ना? That is equal to U cos theta.
बिल्कुल sir yes sir
Her जगह you cos theta बनी रहेगी। अगर मैं अलग से डायग्राम बना करके इस प्रोजेक्टाइल का उसको मैं शो करूं तो ये देखिए, ये डायग्राम था, आपने यू से फेंका था इसको, तो हर पॉइंट पर, इवन this point पर भी जो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी रहेगी क्या, v x equal to U cos theta. समझ में आया?
यस सर
यहां भी you cos theta और यहां भी you cos theta. Clear है?
Yes sir.
चलिए तो अब हम निकालते हैं वेलोसिटी का y component बच्चों। वेलोसिटी का y component निकालते हैं कि वेलोसिटी का y component क्या होगा। तो देखिए y direction में वेलोसिटी का y component निकालने के लिए इक्वेशन लिखता हूँ, v equal to plus A T. तो y direction के लिए सबस्क्रिप्ट y ठोक दो यहाँ पे, यहाँ पे भी y, यहाँ पे भी y, time किसी का सगा नहीं है तो ना x का ना y का, टाइम की जगह t। चलिए तो v y is equal to velocity का वर्टिकल कंपोनेंट u y कितना था बेटा, u sin theta, हाँ या ना?
हाँ सर।
एक्सेलरेशन कितना काम कर रहा है, g, yes और नो,
माइनस जी यस सर।
और इनटू कितना t, आ गया समझ में? तो वेलोसिटी का y component equal to u sine theta minus g t, u sine theta minus g t, ये हो गया बच्चों वेलोसिटी का y component.
बिल्कुल।
Okay, तो पहला डायग्राम देखते हैं, इसमें पहला डेरिवेशन देखते हैं, वेलोसिटी का y component equals to u sine theta minus g t. Priyanshi late जुड़ी हो क्या आज? हेलो प्रियांशी, आवाज आ रही है? चलो <clears throat>
Uh, so basically, there was some sort of issue in her device, so she joined just now.
okay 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 ठीक है। चलिए देखिए अक्षत, तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो है इसको यदि हम बात करें सो देखिए इनिशियल वेलोसिटी बच्चों सभी को मैं बात कर रहा हूँ, इनिशियल वेलोसिटी क्या होगी, u y equal to u sine theta, and final velocity जो आपने निकाली है किसी भी मोमेंट पर that is equal to u sine theta minus g t. इस पॉइंट पर वेलोसिटी का y component zero हो जाएगा, मगर वेलोसिटी का x component वही रहेगा, जिंदाबाद, u cos theta.
ज़ीरो।
बोलो क्लियर है?
Yes, sir.
Clear sir.
चलिए अब देखिए यदि मैं रैंडम किसी पॉइंट पर बात करूँ वेलोसिटी की, नेट वेलोसिटी की, बहुत अच्छे से सुनिएगा, अगर मैं रैंडम किसी पॉइंट पर नेट वेलोसिटी की बात करूँ, जैसे मान लीजिए मैंने इस पॉइंट पर नेट वेलोसिटी की बात करी, तो यहाँ पर भैया इस पॉइंट पर वेलोसिटी के दो कंपोनेंट, एक है we x और एक है वी वाई. तो मैम नेट वेलोसिटी मेरी कैसी जाएगी बेटा, दोनों को टच करते हुए, पाथ को टच करते हुए जाती वेलोसिटी, ये जाएगी मेरी नेट वेलोसिटी। और मैंने आपको पढ़ा रखा है कि net velocity v equal to v x टूटेगा x axis के डायरेक्शन में, मतलब we x I cap और वी वाई जे कैप। बोलो यस और नो?
जे कैप।
हाँ, so V x I cap plus V Y J cap, so v equal to V x की वैल्यू क्या है, you cos theta.
बिल्कुल sir.
क्यों? क्योंकि we x कभी बदलने वाला है नहीं, एकदम ढीठ आइटम है, है ना। We x बिल्कुल वही रहेगा जो इस डायरेक्शन में यूनिफॉर्म मोशन हो रहा है, मतलब u cos theta plus V y कितना निकाला बच्चों आप लोगों ने, धरती के हाथ लगते ही, फायर करते ही वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट एक्ट करेगा कितना, u sine theta माइनस का G T J cap.
Minus G G T J cap.
बोलो। तो ये हो गई बच्चों इसकी वेक्टर वेलोसिटी। नोट कर लीजिए आप लोग कॉपी में, ये इसकी वेक्टर वेलोसिटी हो गई v equal to u cos theta i cap plus u sine theta minus g t j cap. Clear clear clear?
Clear sir.
Excuse me, sir.
बोलो बेटा,
Yes, sir.
Sir, am I
बोलो बेटा। यस प्रियांशी, आपकी आवाज़ आ रही है, बोलिए।
Sorry, sir, I've joined with the two device because first device is my PC, so there I can't hear you. So, sir, can you again?
ठीक है ठीक है प्रियांशी, अभी जहाँ से समझ में आ रहा है कोशिश करो, बट मैंने इसका वीडियो बना दिया है, है ना, तो क्लास के थोड़ा सा रुक करके अभी तुम इसका वीडियो शुरू से देख लेना। अब हम काफ़ी आगे बढ़ गए हैं तो दोबारा रिपीट नहीं कर पाएँगे, ठीक है ना, बट इसका आप वीडियो देख लीजिएगा, ओके।
Okay, sir.
चलिए, तो अभी जहाँ से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, बस इतना समझो कि दो कंपोनेंट हैं, एक है we x और एक है वी वाई। We x कभी बदलता नहीं है और we x component की वैल्यू होती है कॉस थीटा और वी वाई कंपोनेंट होता है u sine theta minus g, मैंने अभी यहाँ से निकाल दिया है, तो ये हो गया। बोलो क्लियर बच्चों?
Yes, sir.
Yes sir.
Yes, sir.
अब यदि मैं बात करूँ बच्चों इसके वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड निकालने की इस पॉइंट पे, तो सब जानते हो v का मॉड निकालने का तरीका होता है अंडर रूट we x का स्क्वायर, मतलब नहीं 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 ऐसे नहीं निकलेगा भैया, हाँ वो मेहनत करके निकलता है, under root a square plus b square plus two a b cos theta पूरा बोलो, और प्लस वी वाई का स्क्वायर होगा कि नहीं होगा बोलो?
A B cos theta. Yes sir.
हम्म, अरे भूल गए क्या लोग मैग्नीट्यूड निकालना, ऐसे ही तो निकालते थे।
No, sir.
हाँ तो हाँ ओके, तो चलिए we x की वैल्यू कितनी है बेटा, we x का कंपोनेंट है u cos theta का होल स्क्वायर और वी वाई कितना है u sine theta minus g t का होल स्क्वायर होगा।
Yes, sir.
Whole square.
Whole square.
चलो भैया सॉल्व कर दो इसको, खोल दो इसको, ये क्या हो गया u square cos square theta, इसको खोलोगे तो क्या हो जाएगा you square, हाँ बेटा
Sir, sir, your screen is hanged.
क्यों अक्षत स्क्रीन हैंग्ड है भाई?
Sir, yes, sir, it's getting packed in between.
Sir हाँ सर हैंग तो नहीं है बट सर लैग हो रही है।
चलो चलो ठीक है, अभी अभी सही आ गई।
Sir, but for me it's hanged.
अरे यार
Yes. No, sir.
चलिए अभी आ गई ना सही, you cos theta का whole square plus u sine theta minus g t का होल स्क्वायर, यहाँ तक क्लियर हुआ?
Yes, sir.
ठीक है, अब इसका होल स्क्वायर ओपन करो, u square cos square theta, u square sine square theta plus g square t square minus two u g t sine, अपने से सॉल्व करो, अपनी अपनी कॉपी में निकाल करके सॉल्व करो तब मजा आएगा।
Sir, it's again lagging.
हाँ ठीक है, अपनी अपनी कॉपी में सॉल्व करो।
Excuse me, sir.
Yes बेटा
Sir, could you explain that again because आपकी स्क्रीन हैंग हो रही थी तो मैं लेफ्ट होके वापस रिजॉइन किया मैं।
ठीक है, एक एक बार, एक एक बार सब लोग लेफ्ट होके फिर से वापस आ जाओ।
आगे।
मैं तो यहीं पे हूँ।
<laughs> Yes Prakriti Priyanshi came back.
Yes, sir, we are here.
चलो Okay, देखो अब <clears throat> बेटा ये we x की वैल्यू u cos theta है हमारे पास, v x component u cos theta है कि नहीं है,
Yes, sir.
और v y component u sine theta minus g t है कि नहीं है?
Yes.
Yes, sir.
दोनों का स्क्वायर करोगे तो ऐसी स्ट्रक्चर बनेगी कि नहीं बनेगी?
Yes, sir.
अब इनको, अब इनको ओपन कर दो बेटा मेरे, ओपन कर दीजिए। सो you cos theta का whole square u square cos square theta u sine theta minus g t का whole square by the formula a square plus b square minus two a b से ओपन कर दो। ओके
Yes, sir.
Okay, अब देखिए बच्चों, अक्षत हम इन दोनों से क्या you square common ले सकते हैं?
बिल्कुल ले सकते हो सर।
तो cos square theta plus sine square theta bracket में क्या बचेगा?
वन।
वन। हाँ, बिल, बिल्कुल प्रॉपर आ गई सबकी आवाज़, एकदम टाइमली आ रही है अब।
One.
Plus g square t square बचेगा और minus two u g t sine theta. ये है आपका वेलोसिटी का रिजल्टेंट, नोट कर लीजिए। Okay done,
Done sir.
Yes, sir.
ठीक है। तो ये आपकी वेलोसिटी का रिजल्टेंट आ गया, ठीक है बच्चों। अगर आप बोलेंगे सर हमें वेलोसिटी का एंगल निकाल के बताओ, तो भी हम वेलोसिटी का एंगल निकाल देंगे, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी वेलोसिटी का एंगल निकालने में। कैसे निकलेगा एंगल, ये ध्यान से देखिए बेटा। ये v है, ये vx है और ये vy है। यहाँ पर ये डायग्राम थोड़ा हौच-पौच हो गया है। अगर मैं इस डायग्राम को ऐसा बनाऊं बच्चों मेरे, ये देखो, ये कंपोनेंट क्या है vx, ये कंपोनेंट क्या है vy, और ये जो कंपोनेंट क्या है ये क्या है v। तो यदि मुझे एंगल निकालना है तो ये बनेगा angle. So angle tan alpha, tan theta is equals to perpendicular upon base. बोलिए होता है कि नहीं होता?
बिल्कुल sir.
Okay, so tan alpha equal to perpendicular.
Yes, sir.
अगर ये वी वाई है बच्चों तो ये वाला कंपोनेंट भी क्या होगा वी वाई, वी वाई, और ये क्या होगा we x, है ना?
वी वाई। We x.
Okay, tan alpha बोलो अक्षत, वी वाई की वैल्यू क्या है?
वी वाई की वैल्यू है u sine theta minus g t
और we x की वैल्यू क्या है?
U cos theta.
बस, तो ये आ गया आपका एंगल टेन अल्फा। तो कौन सा एंगल है बेटा? ये वाला एंगल है डायरेक्शन का। Okay, resultant direction at that point, resultant direction at that.
Sir alpha equal to tan inverse ये सब नहीं आएगा।
और लगा लो ना, तो कौन सी बड़ी उसमें वो है, लगा लीजिए अल्फा।
हम्म।
वो तो क्वेश्चन में जब अपने पास यहाँ आएगा तो अपन भेज देंगे टेन को उस तरफ, है ना, ये वही आ जाएगा tan inverse U sine theta minus g t upon पूरा का पूरा वही लिख दो, और क्या,
Yes U cos theta.
You cos theta, ठीक ना, आ गया समझ में।
Yes sir. बिल्कुल सर।
चलिए हम्म, बाकी बच्चे भी यस सर बोल दें प्लीज़, हमें अच्छा लग जाए। नहीं आया तो नो बोल देना, ज़बरदस्ती ना बोल देना यस सर।
Yes, sir.
ठीक है, देखिए ये देखिए बच्चों, तो पूरी डायग्राम मैंने क्लियर कर दिया है। Highest sorry vertical velocity u sine theta minus g t, horizontal velocity u cos theta, angle जो है बेटा यहाँ पर अल्फा, अल्फा की मैंने वैल्यू भी निकलवा दी है। अब हम बात करते हैं कि पार्टिकल जो ग्राउंड के अलोंग दूरी चलता है, डिस्टेंस ट्रेवल करता है बच्चों, उस डिस्टेंस को बोलते हैं horizontal range capital R.
Range.
Yes, this is called horizontal range. Note कर लो, ये जो डिस्टेंस होती है जो ग्राउंड के अलोंग जितनी ट्रेवल करता है उसको बोलते हैं हम horizontal range. Clear?
Yes sir.
Okay. और पार्टिकल अपनी पूरी जीवन यात्रा में जो सबसे ज्यादा ऊंचाई लेता है बेटा, उसको हम बोलते हैं एच, मैक्सिमम हाइट। ठीक है ना। तो प्रोजेक्टाइल अपने पूरे लाइफ टाइम में जो सबसे ज्यादा हाइट लेता है that is called horizontal range.
Yes sir.
Clear है?
बिल्कुल सर।
चलिए, I hope अब ये, अब ये डायग्राम आप लोग को बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया होगा।
Yes, sir.
ओके,
Yes sir.
चलिए ठीक है। अब हम इसकी पूरी की पूरी पोल खोलने वाले हैं प्रोजेक्टाइल की, जो हमने आपको पढ़ा दिया है उसको हम पूरा डिटेल से एक बार पढ़ने वाले हैं। मतलब प्रियांशी अभी जो छूट गया था आपका, अब फिर से यहाँ पर रिपीट होने वाला है। मेरे को नहीं पता था इसके आगे लिखा हुआ है, बहुत क्लियरली यहाँ पे लिखा हुआ है, तो बिल्कुल अच्छे से रिपीट हो जाएगा। चलो पढ़ो अक्षत, ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्शन पढ़ो।
Ground to ground projection. The projection, the projectile motion can be considered as two mutually perpendicular motion which are independent of each other. That is, projectile motion is equal to horizontal motion plus vertical motion.
हाँ जी, तो projectile motion दो मोशन से मिलके बना होता है, दोनों मोशन एकदम इंडिपेंडेंट होते हैं। दोनों में अगर कोई चीज़ कॉमन होती है तो वो टाइम होती है, क्योंकि जि, जिस टाइम पे आप हॉरिजॉन्टल कुछ ट्रेवल करोगे उसी टाइम पे आप वर्टिकल भी कुछ ट्रेवल करोगे। जैसे मैं कहूँ कि आप ऐसे रास्ते पे जा रहे हो, जैसे आप मान लो यहाँ से यहाँ गए और ये मान लो टी सेकेंड है, तो टी सेकेंड हॉरिजॉन्टल मोशन में जितना भी आपने ट्रेवल किया वो भी टी सेकेंड में माना जाएगा, और वर्टिकल जो आपने ट्रेवल किया वो भी टी सेकेंड में होगा। मतलब यहाँ पर टाइम टी ही होगा दोनों मोशन के लिए। यस और नो?
Yes, sir.
okay, बाकी चीज़ें अलग अलग हो सकती हैं, है ना, प्रोजेक्टाइल में, मगर किसी भी पॉइंट पे हो तो टाइम दोनों मोशन के लिए सेम बना रहेगा, मगर दोनों मोशन अलग अलग कंसीडर होंगे, one is horizontal one is vertical.
Yes sir.
अब मेरे को ये बताओ प्रकृति यहाँ पे कि हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल मोशन में कौन सा मोशन यूनिफॉर्म है और कौन सा मोशन नॉन यूनिफॉर्म है, जल्दी बताओ। नहीं पता प्रकृति को, नहीं पता ये जवाब इसका शायद।
No, sir, I don't know because I also joined late.
Okay, तो देखिए बेटा यहाँ पर यदि मैं बात करूँ, गौरांश आप बताइए कौन सा मोशन यूनिफॉर्म है कौन सा नॉन यूनिफॉर्म है, नहीं बताओगे? <clears throat> अक्षत आप बताओ कौन सा यूनिफॉर्म है कौन सा यूनिफॉर्म है?
हॉरिजॉन्टल यूनिफॉर्म है और वर्टिकल नॉन यूनिफॉर्म है।
एग्जैक्टली, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई भी एक्सेलरेशन काम नहीं कर रहा है, मतलब acceleration in x direction equal to zero, इसलिए ये वाला मोशन यूनिफॉर्म है। और वर्टिकल डायरेक्शन में वाई डायरेक्शन का एक्सेलरेशन काम कर रहा है जो कि अंडर the gravity है, और जहाँ एक्सेलरेशन होता वहाँ पे नॉन यूनिफॉर्म है। तो बच्चों ये वाला मोशन यूनिफॉर्म है, मतलब वही फिफ्थ क्लास वाली पढ़ाई, distance equal to speed into time, और इसमें लगेंगे आपके laws of motion, sorry equation of motion ये लगेंगे। तो दो मोशन यहाँ पे होते हैं, एक है यूनिफॉर्म एक है नॉन यूनिफॉर्म। बोलो clear?
Clear sir.
Yes, sir.
okay, चलिए अब दोनों मोशन के बारे में डिटेल में पढ़ते हैं।
Yes, sir.
पहला है हॉरिजॉन्टल मोशन। तो हॉरिजॉन्टल मोशन में आपको दिखा दूँ, जैसे ही आपने प्रोजेक्टाइल को फेंका था तो दो मोशन होंगे। एक हॉरिजॉन्टल मोशन में वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट ब्रेक होगा, that is equal to u cos theta. Sir u क्या है? ये जो वेलोसिटी है फेंकी थी ये यू है, और ऊपर की तरफ जो कंपोनेंट टूटेगा वो होगा u sine theta. U क्या थीटा क्या है? इनिशियल वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट, और u sine theta है इनिशियल वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट। अक्षत पढ़िए, initial velocity.
Initial velocity ux equal to u cos theta.
Hmm
Acceleration ax equal to 0, neglect air resistance. Therefore, horizontal velocity remains unchanged. Horizontal velocity at any instant ux equals to u cos theta.
Hmm
At any time t, x coordinate or displacement along x direction is ux equal to uxt or x equal to u cos theta into t.
चलो लिख लो बच्चों ये वाली लाइन। अगर आप किसी भी टाइम टी पर मुझसे कहें कि सर एक्स डायरेक्शन में कितना चला गया है, किसी भी टाइम टी पर आप कहें कि एक्स डायरेक्शन में कितना चला गया है, तो इस बात को कर लेते हैं थोड़ा सा। देखिए मान लीजिए आपके पास में ये टाइम टी है, ओके, ये आपने प्रोजेक्टाइल फायर किया है सटाक, और आप यहाँ टाइम टी पर पहुँच चुके हैं। तो टाइम टी पर एक्स डायरेक्शन में कितनी मूवमेंट करी आपने, तो टाइम टी की वेलोसिटी, यहाँ एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी क्या थी, एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी थी u cos theta.
और एक्स डायरेक्शन का मोशन कैसा था? यूनिफॉर्म। तो टाइम टी तक आपकी चली गई डिस्प्लेसमेंट, अगर इसको एक्स मान रहे हो तो x equal to u cos theta multiplied by t, क्योंकि distance equal to speed into time. बोलो क्लियर है?
Yes, sir.
Clear, sir.
ठीक है भैया, कुछ भी बिल्कुल सही सही बात बताना, ना समझ में आए तो पूछ लेना, क्योंकि चैप्टर बहुत बड़ा है, प्रॉब्लम जाएगी बात में।
Yes sir.
तो x equal to u cos theta into t. अब आइए वर्टिकल मोशन की बात करते हैं। पढ़ो Akshat, vertical motion, it is
Vertical motion. It is the motion under the effect of gravity so that as particle moves upwards, its vertical speed decreases, that is ay equal to minus g.
hmm
Vertical speed at time t, Vy equal to uy minus gt. Displacement in vertical direction in time t, that is y equal to uyt minus half gt square or y equal to u sin theta t minus half gt square. Here y is the highest of the particle above the ground, highest point of the particle above the ground.
height, height, height of the, नहीं हाईएस्ट नहीं बेटा, y is the height of the particle.
So height है, height है sir.
हाँ, क्योंकि देखो इसी मोशन में अगर टी टाइम पर, जो मैंने अभी बताया आपको, अगर इसी मोशन में अगर टी टाइम पर आपकी हाइट वाई है, ओके, टी टाइम पर आपकी हाइट यदि वाई है तो वाई डिस्प्लेसमेंट निकालने के लिए आप क्या करेंगे, आप लगाएँगे formula s equal to U T plus half A T square. But ये वाई डायरेक्शन का मोशन है तो हर जगह सबस्क्रिप्ट वाई लगा दो, यहाँ भी वाई, यहाँ भी वाई। बोलो क्लियर है बच्चों?
Clear, sir.
okay चलिए, तो इस पार्टिकल का वाई डायरेक्शन का डिस्प्लेसमेंट कितना है, इतना है, मतलब एस एक्स तो एक्स था और एस वाई कितना है, वाई है, तो एस वाई की जगह पे वाई, you कितना ऑपरेट होगा भाई, वर्टिकल मोशन है, वाई कंपोनेंट है, तो वर्टिकल के लिए जिम्मेदार यू क्या है, you sine theta है, you cos theta तो exactly, तो यहाँ पे आएगा you sine theta into यहाँ का time plus one upon two, ऊपर की मोशन के लिए एक्सेलरेशन क्या लगेगा, वर्टिकल मोशन का एक्सेलरेशन हमेशा माइनस जी इंटू टी का square.
Yes sir. Yes sir. Sin theta minus g.
Clear?
Yes sir.
Clear, sir.
Yes, तो ये दूसरी मोशन बन गई हमारे पास इक्वेशन। ये हो गई अपनी displacement in vertical direction, y की वैल्यू रख दी u sine theta. अगर आप बात करते हैं वेलोसिटी क्या होगी इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पर वेलोसिटी किस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर वेलोसिटी क्या होगी, तो फॉर्मूला क्या होता है v equal to u plus A T. But आप बात कर रहे हैं कौन सी वेलोसिटी की, वेलोसिटी के वाई कंपोनेंट की, तो वाई सबस्क्रिप्ट इसका भी लगेगा, वाई सबस्क्रिप्ट इसका भी लगेगा, वाई सबस्क्रिप्ट इसका भी लगेगा, टाइम किसी का सगा नहीं, कुछ नहीं लगेगा। Okay, so V Y equals to U Y, मतलब u sine theta, A Y कितना माइनस जी इंटू टी, तो वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट कितना होगा बच्चों, u sine theta minus g t. बोलो क्लियर?
Yes, sir.
Yes sir.
ये देख लीजिए, u y minus g t तो लिखा ही था, u sine theta minus g t मैंने लिख दिया। चलिए, तो इस तरीके से ये मोशन दोनों आपने कन्वर्ट कर लिए हैं। अब हम बात करते हैं नेट मोशन की। नेट मोशन की बात की जाए तो इसमें कई चीज़ें निकाली गई हैं। सबसे पहले net initial velocity. Net initial velocity मतलब जिस समय आप फायर कर रहे हैं उस समय इनिशियल वेलोसिटी क्या होगी। तो दो वेलोसिटी पे फायर हुआ है, देखिए एक you cos theta लगा है और एक you sine theta लगा है। तो नेट इनिशियल वेलोसिटी के दो कंपोनेंट टूटेंगे, u x i cap plus u y j cap, u cos theta i cap plus u sine theta j cap. बोलो agree?
Yes, sir.
Okay
Agree sir.
Yes, sir.
Okay. Next देखिए नेट एक्सेलरेशन की बात करें, किसी भी पॉइंट पर चले जाइए, दो ही एक्सेलरेशन काम कर रहे हैं, जिसमें से एक तो बेचारा मर गया है, जीरो है, शुरुआत से ही वो निपटा हुआ है क्योंकि एक्स डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन काम नहीं कर रहा है। तो net acceleration equals to a x i cap plus a y j cap, और ए एक्स की वैल्यू जीरो है और ए वाई कितना लग रहा है, माइनस जी। तो नेट एक्सेलरेशन लिख लो बच्चों वेक्टर फॉर्म में, माइनस जी जे कैप, और अगर आप मैग्नीट्यूड की बात करो तो आंसर ए का mod equal to g. Clear?
Yes sir.
Yes, sir.
हम्म, तो नेट वेलोसिटी हो गई, नेट एक्सेलरेशन हो गया। अब coordinate of particle at time t, coordinate of particle x और वाई के कोऑर्डिनेट आपको निकालने हैं। तो भैया एक्स डायरेक्शन में यूनिफॉर्म मोशन है तो एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी कितनी होगी, you x into T. बोलो होगी कि नहीं होगी?
होगी sir.
Yes,
क्योंकि वहाँ एक्सेलरेशन लग ही नहीं रहा है। और वाई डायरेक्शन की वाई डायरेक्शन का डिस्प्लेसमेंट है, मैंने अभी अभी आपको निकलवाया ऊपर, In fact दोनों निकलवा दिए है ना, u x into t x direction का ये निकल गया था, ओके, और वाई डायरेक्शन का ये निकल गया था डिस्प्लेसमेंट।
Yes sir.
ये देखो कहाँ लिखा है, हाँ यही तो लिखा हुआ है, वाई डायरेक्शन का यू वाई टी सॉल्व कर पे ये आ गया था, आ गया था ना,
yes, sir.
yes.
Yes sir.
तो नेट डिस्प्लेसमेंट यदि आपको निकालना है तो ये हमारे पास x है और ये y है। तो आप लोग जानते हो अगर किसी वेक्टर की फॉर्म है x i cap plus y j cap तो उसका नेट डिस्प्लेसमेंट होता है under root x square plus y square, होता है कि नहीं होता?
Yes, sir.
Yes sir.
Yes, sir.
Okay, तो इसका नेट डिस्प्लेसमेंट कितना हो जाएगा, under root x square plus y square. ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, इसके लिए इसको सॉल्व नहीं किया गया है, करना हो तो आप वैल्यू रख करके सॉल्व कर सकते हो, आपका नेट डिस्प्लेसमेंट आ जाएगा। ठीक है, चलिए अब पार्टिकल की वेलोसिटी की बात करें तो भाई साहब वही दो मैंने आप डेरिवेशन जो आपको करवाया, v x i cap plus v y j cap, ठीक है ना, वी की वैल्यू we x की वैल्यू रख दो, वी वाई की वैल्यू रख दो, दोनों को सॉल्व कर दिया। इसने सॉल्व किया क्या, यहाँ पे मैंने एक सेकेंड, हाँ under root v x square plus v y square ये मैंने करवा दिया, ये तो मैंने पूरा सॉल्व करा दिया आपको, और एंगल के लिए टेन अल्फा।
Yes, sir.
बोलो done
Yes sir.
Yes, sir.
Yes, sir.
है ना। ये तो मैंने आपको पूरा निकलवा दिया है, यदि आपको याद ना हो तो मैं याद दिला देता हूँ।
Yes sir.
U square plus g square t square minus two U g t,
आ गया।
Yes, sir.
क्या आया था, साइन थीटा, है ना।
Yes sir.
हाँ तो इसको पूरा सॉल्व करोगे तो इतना आ जाएगा। तो ये velocity of the particle at time t आ गया। चलिए अब निकालते हैं बच्चों काम की चीज़ें, जो और सारी काम की चीज़ें हैं। तो पहला निकालते हैं टाइम ऑफ फ्लाइट। जल्दी से इसकी फ़ोटो ले लो भैया, पहले ही इसको मैं पूरा भेज दूँगा, छोड़ो फोटो मत लो, मैं इसको भेज दूँगा, है ना।
Yes sir.
चलिए Okay, अब अपन देखते हैं अगला डेरिवेशन बच्चों, time of flight.
Okay sir.
Time of flight मतलब total जाने में लगा समय।
U sine theta by g.
चलिए देखिए, ये देखिए, ये पार्टिकल आपने यहाँ से फेंका, हम्म, ढुप गिर गया। ओके, तो यहाँ पर टाइम ऑफ फ्लाइट निकालना है।
Your screen.
यस, ये आपने you velocity है, ये एंगल थीटा है, आपने फेंका था, और ये आपको टोटल यात्रा करने में कितना समय लगा ये आपको निकालना है। तो देखिए यहाँ तक का टाइम जो है आधा होगा और यहाँ तक का टाइम आधा होगा। मैं पहले नीचे से लेके ऊपर तक का टाइम निकाल लेता हूँ। चलिए, तो ऊपर कौन सी मैक्सिमम पोजीशन है, और बच्चों मुझे बताओ कि मैक्सिमम पोजीशन में यहाँ वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट कितना होगा? Zero.
Zero.
Okay, Y component यहाँ पे जीरो होगा, क्योंकि अगर वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट जीरो नहीं होता, मतलब वाई वेलोसिटी जिंदा होती तो पार्टिकल और ऊपर जाता, बट वाई वेलोसिटी यहाँ पे मर चुकी है, मतलब पार्टिकल ऊपर नहीं जाएगा।
Zero.
तो हाईएस्ट पॉइंट की यदि मैं बात करूँ तो फॉर्मूला लगेगा v equal to U plus A T, यानी v y equal to U y plus a acceleration y direction का इंटू टी। बोलो क्लियर है बेटा? मैंने सबस्क्रिप्ट छाप दिया वाई डायरेक्शन का, हाँ या ना?
Yes sir.
Okay,
हाँ Sir.
Yes, sir.
Yes sir.
Highest point velocity का वाई कंपोनेंट कितना? जीरो। ओके, you आई कितना होगा? बचपन से पढ़ते आ रहे हैं you sine theta, क्योंकि इस पार्टिकल को भगाने में इनिशियल कंपोनेंट कौन काम करेगा? You sine theta ही तो काम करेगा, हाँ या ना?
बिल्कुल।
Yes sir.
Okay, तो यहाँ पर मैंने क्या रख दिया? U y equal to U sine theta. Acceleration क्या लगेगा बच्चों? माइनस जी, और टाइम कितना होगा? टी। चलो जी टी को पकड़ के इधर ले आओ तो जीरो प्लस जी टी हो गया प्लस का जी टी और हो गया you sine theta. तो आधा टाइम कितना हो गया? U sine theta upon g होगा कि नहीं होगा?
जी, हाईएस्ट पॉइंट तक पहुँचने का।
ये, ये हाईएस्ट पॉइंट तक पहुँचने का ये आधा टाइम है जिसको मैंने स्मॉल टी का नाम दिया है। इतना ही नीचे जाने का टाइम लगेगा स्मॉल टी।
यस,
तो मैं कह सकता हूँ पूरी यात्रा का टाइम कैपिटल टी जिसको बोलते हैं time of flight equal to दो गुना होगा किसका? आधे टाइम का। तो टू इंटू आधा time u sine theta upon g.
आधे टाइम का।
तो फॉर्मूला क्या बन गया? Two u sine theta by g. This is called Time of flight, ठीक है ना?
ji. टाइम ऑफ फ्लाइट।
यस, तो ये है टाइम ऑफ फ्लाइट। बोलो आ गया समझ में ना?
बहुत जोर से सर।
ठीक है, तो ये हो गया अपने पास टाइम ऑफ फ्लाइट अपने पास आ गया है। देख लेते हैं एक बार, दर्शन कर लेते हैं सीट के। ये देखो भैया, t equal to two u sine theta by g. इन लोगों ने किस मेथड से किया है? इन लोगों ने किया है डिस्प्लेसमेंट वाली मेथड से, मैंने वेलोसिटी से किया है। आप कहो सर आप भी डिस्प्लेसमेंट वाली मेथड से करके दिखा दो, तो ले भैया करके दिखाई देते हैं। जब पार्टिकल यहाँ से चलेगा और नीचे डुम गिरेगा तो ऊपर से नीचे तक जाने पे बोलो इसका वाई डिस्प्लेसमेंट कितना होगा? जीरो,
Zero.
बिल्कुल सर।
क्योंकि यहीं से चला और यहीं पे आ गया है तो वाई डिस्प्लेसमेंट जीरो है। मैं टोटल डिस्प्लेसमेंट जीरो नहीं बोल रहा हूँ, एक्स डिस्प्लेसमेंट तो बहुत हुआ है, मगर वाई डायरेक्शन का डिस्प्लेसमेंट जीरो हो गया है। तो वाई डायरेक्शन की इक्वेशन क्या होती है? एस इक्वल टू होती है U T plus half A T square equal to zero. बोलो यस और नो?
Yes sir.
Okay, यहाँ पे क्या कर दो? यू वाई लगा दो, यहाँ पे क्या लगा दो? ए वाई लगा दो, और यहाँ पे है टी। चलिए यू वाई मतलब कितना होता है? U sine theta, clear,
Yes sir.
into T A है ना, plus one upon two A Y का मतलब कितना बेटा? माइनस जी इंटू टी का Square equal to कितना?
S G.
Zero, clear.
Zero. Yes sir.
हाँ, अब याद रखिएगा कि यहाँ पर हमने नेट डिस्प्लेसमेंट जीरो लिया है, और नेट डिस्प्लेसमेंट जीरो तब होगा जब हम पूरे के पूरे मोशन को कंट्रीब्यूट करेंगे। यस और नो? तो इस तो इस बार जो टाइम निकलेगा वो पूरे का निकलेगा, वो आधे का नहीं निकलेगा, क्योंकि नेट डिस्प्लेसमेंट जीरो पूरे के लिए होगा।
बिल्कुल सर, तो जो निकलेगा पूरे का निकलेगा।
तो चलो इसको कर दो u sine theta into small t बराबर माइनस लेकर के उधर आएगा तो बन जाएगा प्लस जी टी का स्क्वायर। बेटा एक टी से एक टी कैंसिल,
Cancel.
To चला गया you sine theta के साथ, तो क्या बन गया? टू you sine theta बराबर बचा g t, t is equal to two u sine theta upon g. बोलो ये वाला अच्छा है?
दोनों
Yes, sir.
ठीक है ना, दोनों जैसे निकालना हो आपको निकाल लो, ठीक ना।
अच्छे हैं sir.
एक मैंने मैक्सिमम वेलोसिटी के कंसेप्ट से किया है, हाईएस्ट वेलोसिटी कंसेप्ट से, और एक मैंने टाइम के कंसेप्ट से कर दिया है। क्लियर बच्चों?
Yes, sir.
Yes.
चलिए तो two u sine theta by g, two u, u sine theta को क्या बोलते हैं? वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट, यानी कि two u y by g, मतलब ऊपर जाने का समय बराबर नीचे जाने का समय, और दोनों हाफ टाइम होंगे। जब पूरा वाला टू you sine theta है तो आधा वाला क्या होगा? You sine theta. Clear है?
Yes sir.
चलिए ठीक है ना। तो टाइम टी बाई टू में क्या होगा? पार्टिकल मैक्सिमम हाइट को अटेन कर लेगा। ओके बच्चों,
जी सर।
चलिए अब निकालते हैं हॉरिजॉन्टल रेंज। बिल्कुल दो कौड़ी का काम है हॉरिजॉन्टल रेंज निकालना, क्योंकि टाइम आ चुका है तो हॉरिजॉन्टल रेंज भी बड़े आराम से अपने पास दौड़ दौड़ के आ जाएगी। चलो बच्चों देखो, हॉरिजॉन्टल रेंज का मतलब ज़मीन में ये कितनी डिस्टेंस ट्रेवल किया है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, इसको बोलते हैं हम आर। बोलो ठीक है बच्चों?
Sir, can you with any other pen?
Which pen? Black ठीक नहीं है क्या बेटा?
Sir, your screen is lagging actually.
अभी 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 जितना बताया था two u sine theta by g समझ में आ गया?
Then,
Yes sir, that is clear.
हाँ ठीक है, अभी दिख रही है रेड वाली स्क्रीन, ब्लैक वाला पेन दिख रहा है इस पे?
yes, sir.
हाँ चलो अब बताना कहीं पर प्रॉब्लम है दोबारा बता देंगे उसको। तो अब आपको निकालनी है बच्चों हॉरिजॉन्टल रेंज, मतलब ग्राउंड में ये कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है, ग्राउंड में ये इसने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करी है। तो हॉरिजॉन्टल रेंज बताओ बेटा किस एक्सेस में निकल रही है, एक्स एक्सेस में कि वाई एक्सेस में?
एक्स में सर।
Sir, X.
बस एक्स एक्सेस में निकल रही है। एक्स एक्सेस के लिए इक्वेशन लगा दो, तो एस एक्सेस के लिए इक्वेशन लगाना है और डिस्टेंस निकालनी है हम लोग को। तो कैसे निकलेगी देखिए, जगह कम पड़ रही है यहाँ पर, थोड़ा सा यहाँ करूँगा।
सेकंड इक्वेशन लगा के।
चलिए देखिए सेकंड इक्वेशन लगेगी s इक्वल टू, पहले मैं लिख देता हूँ s equal to U T plus half A T का स्क्वायर। क्लियर?
Yes sir.
तो S x equal to U x into T plus half acceleration x direction में और टी का स्क्वायर।
Yes, sir.
ध्यान से देखो बच्चों, एस एक्स को अपन ने बोला है आर, क्योंकि एक्स डायरेक्शन में चली गई डिस्टेंस को अपन ने हॉरिजॉन्टल रेंज are बोला है ना।
Yes.
Yes sir.
Yes, तो एक्स डायरेक्शन की डिस्टेंस are बोले हैं। You x कितना है बच्चों, you cos theta, ध्यान से देख लो।
हाँ सर।
और टी कितना है, time of flight. Time of flight मैंने आपको कितना पढ़ाया, two u sine theta upon g,
Two u sine theta upon g.
exactly. Plus ध्यान से देखो, एक्सेलरेशन एक्स डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन काम कर रहा था कि नहीं कर रहा था?
वो पूरा टर्म जीरो.
पूरा का पूरा टर्म जीरो हो जाएगा क्योंकि एक्स डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन काम नहीं कर रहा है, तो ये जीरो हो जाएगा। तो आर इक्वल टू कितना हो गया, u square, u into u बन गया you square, और यहाँ पर क्या बन जाएगा, two cos theta sine theta या two sine theta cos theta upon g.
Two sine theta cos theta upon g.
Clear?
Yes sir.
Priyanshi Prakriti बोलो क्लियर?
Yes, sir. Yes, sir.
अब मैंने आप लोग को फॉर्मूला पढ़ाया है मैथ्स में, sine two theta double angle formula क्या होता है, sine two theta equal to two sine theta into cos theta.
बिल्कुल sir.
Clear है? तो यहाँ पर मैं इसकी जगह क्या रख सकता हूँ, u square sine two theta upon g.
Sine two theta.
तो ये आ गई हमारी horizontal range. Any problem?
No sir.
बोलें बाकी बच्चे, कोई प्रॉब्लम है क्या?
No, sir.
So please repeat this.
बेटा S equal to U T plus half A T square, प्रकृति लगाएँगे।
Yes, sir.
S x direction में U X plus half A X T square हो जाएगा।
Yes, sir. Yes, sir.
You x कितना दिया है? You cos theta है, U X equal to U cos theta.
Yes, sir.
Time of flight कितना है? Two U sine theta by G.
Yes, sir.
X direction में यूनिफॉर्म मोशन है, मतलब कोई एक्सेलरेशन काम नहीं करेगा तो ए एक्स की वैल्यू जीरो पुट कर देंगे,
Yes, sir.
तो जीरो के लपेटे में सारे जीरो हो गए। Clear?
Yes, sir.
Now value U into U, U square, two बचा sine theta cos theta, so I have written two sine theta cos theta whole divided by G, और ये formula two sine theta cos theta होता है साइन टू थीटा का, so formula U square two theta upon G. Done.
Okay, sir.
Okay, तो ये हमारे पास आ चुका है हॉरिजॉन्टल रेंज का formula two U square sine two theta upon G. Clear है
सर सर ये टोटल रेंज है कि किसी भी पॉइंट तक का है? माने
भैया? रेंज टोटल ही निकलेगी और कोई पॉइंट की निकलेगी ही नहीं।
माने मैक्सिमम ना?
एग्जैक्टली मैक्सिमम ग्राउंड में कितना चलेगा फायर करने से लेके गिरने के बीच में, समझ गए?
हाँ सर।
आपने जो महाराज जो टाइम पुट किया है वो टोटल पुट किया है कि किसी पॉइंट का पुट किया है?
यस सर। नहीं नहीं, टोटल मैं कुछ और समझ लिया था बीच में भी कुछ।
तो ऑब्वियसली ये टोटल होगी, ठीक है ना।
Yes sir.
चलिए अब देखो बेटा, अगर मैं चाहूँ क्या मैं इसको two U x U Y upon G नहीं लिख सकता हूँ? बताओ सोच के।
Yes, sir.
No sir, बिल्कुल लिख सकता हूँ बेटा।
Yes, sir.
देखो देखो टू को बाहर ले लो, you cos theta क्या है?
बिल्कुल सर।
You x है, you sine theta क्या है? यू वाई है, और अपॉन में जी आ गया। तो आर को हम क्या लिख सकते हैं?
Yes sir.
Two U x two Y U Y upon G, ठीक है।
Yes, sir.
अब देखो आप, आप लोग को कितनी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, एक ही फॉर्मूला दो टाइप से आ रहा है।
Yes sir.
एग्जाम में हो सकता है ये पूछ ले, एग्जाम में हो सकता है ये पूछ ले, और हर फॉर्मूले के तीन चार फॉर्म आ रहे हैं। जो ऊपर पढ़ा अपन ने उसमें ये भी आ रहा है, ये भी आ रहा है, इसके ऊपर पढ़ा उसमें भी कुछ और आ रहा है, कुछ और आ रहा है। तो इनकी ज़बरदस्त प्रैक्टिस आपको करनी चाहिए। ये हो गया हॉरिजॉन्टल रेंज। अब हम बात करते हैं मैक्सिमम हाइट की, कि मैक्सिमम हाइट कैसे निकाली जाए, ठीक है ना। मैक्सिमम हाइट निकालते हैं, चलिए हम्म, यहीं पर निकाल लेते हैं मैक्सिमम हाइट। बच्चों देखिए, बताइए जिस पॉइंट पर मैक्सिमम हाइट ये प्रोजेक्टाइल ट्रेवल करेगा एच पर, उस पॉइंट पर मैक्सिमम हाइट पर बोलो वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट कितना होगा?
Zero.
Zero.
Sir, zero.
बिल्कुल सही। तो लगा वाला फॉर्मूला मस्त वाला क्या होता है? V square equal to U square plus two A S, होता है कि नहीं होता?
होता है।
तो Y direction Y direction में सबस्क्रिप्ट खेल दो तो हमारा वाई, आपका यू वाला वाई, एक्सेलरेशन का वाई, डिस्प्लेसमेंट का वाई, ओके।
Yes, sir.
तो वी वाई स्वाहा, यू स्क्वायर, वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट क्या होता है? You sine theta, मतलब स्क्वायर करोगे तो u sine square theta plus two, acceleration कितना होता है? माइनस जी, और एस वाई मतलब वाई डायरेक्शन की हाइट इस पॉइंट पर कितनी है? एच, है ना?
बिल्कुल sir.
Minus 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 two G H को जीरो के इस तरफ लेके आओ, क्या बन जाएगा?
Yes, sir. Yes, sir.
Two G H equal to U square sine square theta. Answer तैयार है बच्चों, U square sine square theta upon में टू जी।
Yes sir. Two G.
चलो ले लो स्क्रीनशॉट खटाक से, U square sine square theta upon two G, ये हो गया इसका maximum height.
Yes sir, done.
Yes, sir. Done.
चलिए ये हो गया अपना maximum height U square sine square theta upon two G. और you sine theta को क्या बोलते हैं हम? वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट, वेलोसिटी का Y component that is called U Y का square upon two G.
Yes sir.
Clear है?
Yes sir.
Yes sir.
चलिए तो आज क्योंकि काम बहुत ज़्यादा हो गया है, मैं आपको यहीं तक काम दे रहा हूँ, आप लोग इसकी इतनी गजब प्रैक्टिस कर लो कि आपको बहुत अच्छे से याद हो जाए, ठीक है ना। मैंने बहुत स्पीड में आज पढ़ाया है क्योंकि ये थोड़ा सा इजी एक तरीके से है, अगर आप इसकी बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो। आज अच्छे से डायग्राम बनाइए और इसको बार बार तीन चार बार इसकी प्रैक्टिस कर लीजिए, क्योंकि एलेवेंथ में तो इसके बगैर आपका पेपर बनेगा ही नहीं, शुद्ध कहा जाए तो, है ना। एग्जाम में जाओगे, पेपर मिले ना, उसके पहले लिख देना ये सब, है ना, इसमें ये सब कुछ आता है।
Yes.
Yes sir.
तो कल से अपन को पढ़ना पड़ेगा इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्ट्री, कल मैं पढ़ाऊंगा इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्ट्री। मतलब आज मैंने आपके सामने केवल ये कहा है कि पाथ पैराबोला होता है, कल मैं आपको प्रूफ करके बताऊंगा कि पाथ पैराबोला ही क्यों होता है, मैथमेटिकली आंसर आएगा पैराबोला का, इक्वेशन बनेगा। तो ये है पैराबोला की इक्वेशन जो कल बनने वाली है। और आपको हम बता दें कि जितनी भी गाइडेड मिसाइल होती हैं उस सब की सब projectile motion पर काम करती हैं। जैसे यहाँ पर इक्वेशन आ गई है तो जितनी गाइडेड मिसाइल होती हैं वो सब की सब अपने अंदर इक्वेशन बना लेती हैं और कंप्यूटर से टारगेट सेट करती जाती है वो, समझ गए ना। तो गाइडेड मिसाइल में भी यही वाला फिजिक्स इस्तेमाल होता है। फिर हम पढ़ेंगे एनर्जी ऑफ प्रोजेक्टाइल जो कि काफ़ी ईजी रहेगा, और फिर ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल आपका फिनिश हो जाएगा, फिर आ जाएगा आपका हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल, ठीक है ना।
Yes sir.
ठीक है, तो आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं, वर्क बहुत ज़्यादा है।
Sir, can you please send this sheet?
और हाँ मैं इसको भेज रहा हूँ बेटा, बिल्कुल।